पानी के लिए पूरे देश में हाहा कार मचा है। मुश्किली रास्ता है जिसके उपर चड़के ये लोग पानी भढ़ने के लिए जा रहे हैं। तो पानी की किल्ला तैसी है कि देश के अलग-अलग जगहों से ये तमाम तस्वीरे सामने आ रही हैं। काली गंदी रेट से तिनका-तिनका साफ पानी खोजते इन हाथों को देख कर ये समझने की भूल मत कीजिएगा कि इन्हें हीरे की तलाश है। ये महिलाएं पानी ही खोज रही हैं और इसी पानी से अपने और अपने परिवार की प्यास बुछाती हैं। गंदा पानी पीने की ये मजबूरी की तस्वीरे हैं MPK बैतूल के आठ नेर विकास खंड के गाउं, गाउं सालाई धाना की। जिस पानी को हाथ लगाने से भी हाथ गंदा हो जाए, सालाई धाना की लोगों की किस्मत में यही पानी पीना लिखा है। चिलचिलाती धूब और पत्रीले रास्ते पर गाउं की महिलाएं रोजाना पानी की तलाश में निकलती हैं। और जैसा भी पानी मिलता है लेकर घर आ जाती है। नदियों के किनारे रेत में गड़ा खोद कर पानी खोजना रोज मर्रा की जिन्दगी का हिस्सा बन चुका है। आलम यह है कि नदी के जिस घाट से पशु पानी पीते हैं, उसी घाट से इन महिलाओं को अपने परिवार के लिए भी पानी लेने की मजबूरी है। एमपी के टीकम गड़ की इस तस्वीर को देखिए। ये कोई गुंडे, बदमाश या फिर किसी की सुरक्षा में तैनात नहीं है। हथ्यार बंद इन लोगों को नदी के पानी की चोरी रोपने के लिए तैनात किया गया है। तस्वीर थोड़ी चोकाने वाली है, लेकिन एक एक बून के लिए जिस तरह से चारों और हाहाकार मचा है, हकीकत यही है। नगर निगम ने जामनी नदी पर ये पहरा बिठाया है। तीकमगण से लगे यूपी के सीमावर्ती गाओं के लोग जामनी नदी में पंपिंग सेट लगाकर पानी खींच लेते हैं। इससे नदी में पानी का संकट बढ़ जाता है, जिसका असर तीकमगण में पानी की सप्लाई बरफड़ता है। अब इस तस्वीर को देखिए। ताले में बंद कुआ देखा है कभी। जारखन की राजधानी राची की ये हकीकत है। लोग पानी चोरी ना कर लें, कुए में ही ताला लगा दिया गया। गुए में पानी का स्तर तेजी से गिर रहा है। शहर में भी पानी को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। लोगों को सुबह होते ही पानी भरने के लिए कतारों में लग जाना होता है। राची जैसे शहर में पानी की किलत का आरम ये है कि छोटे-छोटे बच्चों को भी पीने का पानी नसीब नहीं है। कही प्यास से लोग मर रहे हैं, कही सूखे से हार कर किसान आत्मात्या कर रहे हैं। पानी के लिए पहरा बिठाया जा रहा है तो कही कुए में ताला लगा है। हालात बच से बत्तर होते जा रहे हैं। लेकिन सरकार मानों भगवान के भरू से बैठी है। बारिश होगी तो पानी मिलेगा। पीकमगण से आरबी परमार, बैतूल से प्रदीप परिहार के साथ आशुतोष कुमार, जी मीडिया, राची।